आज अंगूर की बेटी से मोहब्बत कर ले, शेख साहब की नसीहत से बगावत कर ले, जिसकी बेटी ने उठा रखी है सर पर दुनिया। ये तो अच्छा हुआ कि अंगूर को बेटा ना हुआ, लेकिन हम आज बात उसी अंगूर की बेटी की कर रहे हैं जिसका नशा वोटरों के सर पर कुछ इस कदर चढ़ा कि एक को सत्ता की कुर्सी दिखा दी तो दूसरे का दिल तोड़ दिया। जी हाँ, अंगूर की बेटी ने Tejashwi Yadav का दिल तोड़ दिया। Tejashwi Yadav का हिट फार्मूला भी फ्लॉप हो गया। हम बात कर रहे हैं शराबबंदी की। शराबबंदी एक ऐसा मुद्दा उभरा जो वोटरों के दिल और दिमाग पर कुछ इस कदर हावी हुआ कि वोटरों ने मिजाज ही बदल दिया। आंकड़े बताते हैं कि इस बार के विधानसभा चुनाव में आधी आबादी ने एक अलग महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ये आंकड़े ही बता रहे हैं कि इस बार महिला वोटरों की संख्या पुरुष वोटरों की संख्या से पांच फीसदी आगे है, यानी कि महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी निभाई है, भागीदारी निभाई है। राजनीतिक जानकार बताते हैं कि जैसे जैसे जमीन पर ये संदेश फैलने लगा कि अगर राजद की सरकार आई तो शराबबंदी खत्म कर दी जाएगी, इससे महिलाओं की चेतना जगी और दूसरे फेज में आधी आबादी ने इसे अपने जीवन पर पूरे प्रभाव के तौर पर देखना शुरू कर दिया। अप्रैल 2016 से bihar में शराबबंदी लागू की गई तो ये बेहद क्रांतिकारी कदम भी माना गया। सीएम नीतीश कुमार ने इसे सामाजिक सांस्कृतिक बदलाव का आधार बताया तो इसे बड़े पैमाने पर पूरे bihar में सख्ती से लागू किया गया। हालांकि तत्काल ही इससे 4000 करोड़ की राजस्व हानि हुई और राज्य सरकार की वित्तीय स्थिति और भी कमजोर हुई। बाद के दौर में यह नुकसान भी की पूर्ति अन्य स्रोतों से की गई, पर एक तथ्य तय है कि शराबबंदी के बावजूद तस्करों के माध्यम से शराब हर जगह उपलब्ध हो जाती है। जाहिर है ये प्रशासनिक खामियों की वजह है, लेकिन शराबबंदी के फेल्योर को ही आगे कर लोक जनशक्ति पार्टी अध्यक्ष चिराग पासवान ने सीएम नीतीश कुमार की नाकामी जग जाहिर कर दी और उनको लगातार टारगेट पर रखा। आरोप ये भी है कि नई पीढ़ी के लोग शराब तस्करी में लग गए। यही वजह रही कि शराबबंदी चुनावी विमर्श में भी आया और कांग्रेस ने 21 अक्टूबर को जारी अपने बदलाव पत्र में इसे शामिल करते हुए इसकी समीक्षा की बात कही। जाहिर है चाहे अनचाहे शराबबंदी एक मुद्दा बन गया और आखिरकार ये चुनाव परिणामों में भी नजर आया।
दरअसल 21 अक्टूबर को कांग्रेस का बदलाव पत्र आने के तुरंत बाद 23 अक्टूबर को मतदान था। इस चरण में इकहत्तर सीटों पर मतदान हुए। इस फ़ेज़ में मत प्रतिशत पर नज़र डालें तो शराबबंदी की समीक्षा का मुद्दा उतना नहीं गरमाया और महिलाओं के मुकाबले पुरुषों ने अधिक वोट डाले। पहले फ़ेज़ में छप्पन दशमलव आठ तीन पुरुषों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया तो महज चौवन दशमलव चार एक प्रतिशत महिलाओं ने अपने वोटिंग राइट्स का इस्तेमाल किया। यानी यहाँ महिलाएँ करीब ढाई प्रतिशत के अंतर से पीछे रही। राजनीतिक जानकार बताते हैं कि जैसे जैसे जमीन पर यह संदेश फैलने लगा कि अगर राजद की सरकार आई तो शराबबंदी खत्म कर दी जाएगी, इससे महिलाओं की चेतना जगी और दूसरे फ़ेज़ में महिलाओं ने इसे अपने जीवन पर बुरे प्रभाव के तौर पर देखना शुरू कर दिया। यही वजह रही कि दूसरे चरण में पुरुष मतदाताओं ने बावन दशमलव नौ दो प्रतिशत तो महिला वोटरों ने अंठावन दशमलव आठ ज़ीरो प्रतिशत मत डाले। ज़ाहिर है महिलाओं को यह एहसास होने लगा कि अगर राजद कांग्रेस की सरकार आई तो उनके जीवन की खुशहाली छीन जाएगी। सबसे बड़ा अंतर तो तीसरे चरण में दिखा, जिसने पूरा का पूरा चुनावी पासा ही पलट दिया। इस फ़ेज़ में जहाँ चौवन दशमलव आठ प्रतिशत वोट पुरुष वोटरों ने वोट दिया तो महिला वोटरों ने पैंसठ दशमलव पाँच चार प्रतिशत मतदान किया। ज़ाहिर है करीब ग्यारह प्रतिशत के इस अंतर ने आखिरी फ़ेज़ की अठहत्तर सीटों पर गहरा असर डाला। तीनों चरणों का औसत निकाले तो पुरुषों ने चौवन दशमलव छह प्रतिशत और महिलाओं ने उनसठ दशमलव सात प्रतिशत मतदान किया, यानी कि पाँच दशमलव एक प्रतिशत का बड़ा अंतर रहा, जिसने संभावित चुनाव परिणाम ही बदल डाले। तो ये आंकड़े बताते हैं कि इस बार bihar विधानसभा चुनाव में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी की और उनका वोट प्रतिशत भी काफी ज्यादा रहा। हालाँकि अंगूर की बेटी ने कमाल ही कर डाला, ऐसे ऐसे गुल खिलाए कि एक तरफ जहाँ नीतीश कुमार को सत्ता के करीब पहुँचा दिया तो दूसरी तरफ तेजस्वी यादव को सत्ता से दूर कर दिया। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।